आजाएं फटापट शुरू करते हैं फिर मद्द प्रदेश जी के वरी गुड मॉर्नी अंकेश पटापट मेरी क्लास के लिंक को शेयर कर दें आप लोग और क्लास को लाइक जरूर कर दें फटापट फिर हम स्टाट करते हैं मद्द प्रदेश जी की इसको आगे बढ़ाएंगे और यह की 11 लाइफ क्लास है लगाता है दस लाइफ क्लास में चुके हैं चले शुरू करते हैं फटा सा समय और लेते हैं और भी स्टुडेंट्स कनेक्ट हों सबी स्टुडेंट्स फटापट एक बार हेलो कमेंट करें और उसके बाद मेरी क्लास की लिंक को शेर कर दें और क्लास को लाइक कर दें कि आगे बढ़ते हैं फिर हम एंपी पी एससी एंपी एससाइए मद्रप्रदिस कॉंस्टिबल पटवारी और जेल प्रेदी इन सभी एक्जाम्स के लिए बहुत ही जादा है आजाएं सभी सभी सारे स्ट्रेंट्स आजाएं चली इस लूप करते हैं अवं ज्यादा समय ना लेते हुए सभी स्टुटेंट्स है मेरी क्लास को शेयर किया के नहीं किया फटापट और स्टेडी कॉंसेट चैनल को सब्सक्राइब कर लें मेरी क्लास को शेयर कर दें फटापट और क्लास को लाइक कर दें लाइब क्लास को लाइक कर दें इस वेरी इंपोर्टेंट क्लास अबाउट मज़िद परदेश जी के वेलकम नर्वदा जी वेलकम टू माइ क्लास वेलकम टू था स्टेटी कॉंसेट्ट वेरी गुड मॉनिग चलिए स्टू करते हैं ज्यादा समय ना लेते हुए कि मेरा समय कुकं एक बार एक बार यस लिखके वा भीड़े कुमर्ट करदे और अब्सक्राइब को ओन्सक्राइब मद्व की जा मीरी आवाज आरहिएि हुए कि मताएं और सुछंट एख़ोव Metro ans चलिए चलिए अब आज आ रहे हैं थेंक्यू सो मुच नर्बदा जी आपने मेरे को बता दिया थेंक्यू सो मुच चलिए नाउ फर्सक्रेशन is coming यह इस class का पहला question है आप सभी students comments में answer दीजिएगा ठीक है comments में सभी के answer मेरे को आना चाहिए यह लेजिए पहला question निम लिखेत मैंसे असत्य यूग मुझ छाटी है इस मैंसे जो गलत है उसको आपको छाटना है बताएए A B C D कौनसा बासकर मंदिर बालाजी बड़े वाबा का मंदिर कुंडल कुंडल किरी घैसा decía देवी का बाचीन से मंदिर जोंकि वैतल में या पर कनहरगरता तुर्ग जो सिपूरी में तो कौँ सा विकल पर जो इसका गलत है क्लास को μεताहिए सबी स्टुडेंट्स मेरी क्लास की लिंक को शेयर करें उस हाथ में क्लास को लाइक करते हुए चलें चलिए देखिए इसका जो आंशर है आप अगर भटा भट दे रहे हैं तो बढ़िया होगा कमेंट्स में आंशर दीजिएगा सभी स्टुडेंट्स अपनी एक्वेसी आपको चैक करेंगे चलिए अनकेश जी बी पर जा रहे हैं देखिए इसमें जो कंधर गड़ का दुर्ग है अगर आप दी पर जाएंगे तो बिल्कुल सही विकल्प होगा कंधर गड़ कर दूर सिर्पुली पर नहीं है यह यह दतिया में ठीके दतिया में इस्ते थे कंधर गड़ का यह दुर्ग ठीके न और इसको महराजा प्रत्वी सिंग ने बनवाया था ठीक है ना वहां के जो महराज थे महराज प्रत्वी सिंग के तवारा ये कंणरगर का दुर्ग बनवाया गया था ठीक है न जो कि दतिया जिले में सिंध नदी सिंधु नदी है ना सिंधु नदी सिंध नदी है सिंधु नदी बोल सकते हैं जो कि इसके बिल्कुल बाजु से गुजरती कंणरगर के दुर्ग से ठीक है दिस इस दा करेक्ट आंसर चली अगला प्रस्ण आ गया सभी विद्यारती कमेंट में जरूर आंसर दें और साथ में मेरी क्लास को लाइक और से घरिकर दें कमेंट्स में पार्टिसिपइट करें और अपना आंसर कमेंट में जरूर दे वे चली है अगला प्रस्ण आह आगया आपके सामने बताएं धार्मिक नगरी और ऐस दर्स्र इनकी तासरी निकिस्तल है उसमें से कौन से सही है सभी स्टुडेंट्स मेरी क्लास को लाइक गरते और कमेंस में जरूर आप लोग पाइपिशिक करें कि Caption Co is black Matt Notes के साथ में आंसर बिधिते जाए जिनकी आंसर आप है वाकिवाखत है अपको आउसर एड़ डायं बताएंगे ही ही कै जई गे क्लास के निंक को शेयर कर रहे और क्लास को लॉइक कर दें मेरे चैनल को सिब्सक्राइब करने अगर आप वो दूलर मेरी क्लास होती है सुभा दस बजे मद्रप्रदिस जी के कि वह भी लाइफ क्लास चलिए इसका जो आंसर है अगर आप लाइफ को सीपर जा रहे हैं तो बिल्कुल सही विकल्प है देखिए महा कालियदे का मंदिर यह 20 km दूर यहां पर क्या है कौन सी कुफाएं आपर भरतरी की कुफाएं कालियदे की महल यह महल है जंतर मंतर बिल्कुल उज्जेन में है ठीक है और यह किस ने बनवाया था सवा है इसलिए एग दो तीन और पांच यह तेनों गिल्कुल सही होनके जटा कर यह है यह यह फच्रमणी में कि जबहता कर दोड़े चले अगला प्रसन ना रहा है सभी styl यह सबी सबसक्रण का आंसर कॉमेंट में जरूदे बदें देंक। पाटिसिपेट कीजिए जिससे कि आपको यह अक्रिवसी चेक होपा है चलिए मद्द प्रदेश में निम्न में से कौन सा गुप्त कालीन देखिए इसका जो यह है गुप्त कालीन ठीक है गुप्त कालीन मंदिर नहीं है बताईए A, B, C, D कौन सा विकल्प सही है गुप्त कालीन मंदिर कौन सा नहीं है सभी स्टूडेंस कमेंट्स में आंसर देवें हमेरी क्लास की लिंक को शेयर करते हो चलें चले इसका आंसर क्या है अंकिर जी भी पर जा रहे है नर्वादाजी भी भी पर जा रहे है चले इसका जो आंसर देखिए गुप्त कालीन मंदिर A, B, C ये तीनों सही है इसका सिर्फ ग्यारसपुर का जो मंदिर है ग्यारसपुर का जो मंदिर के साक्ष मिले हैं ये नहीं है ये किसने बनवाये थे ये बनवाये थे गुप्त कालीन के मंदिर गुप्त कालीन नहीं है बाकि उदेगरी बिलकुल उदेगरी की कुफाय गुप्त के समय में है ठीके ना साची में मंदिर करमांग 17 देखिए 17 जो मंदिर करमांग है वो गुप्त काल की समय का है ठीके ना यहाँ पे बहुत से स्टूप है साची में जो इस्तूप है ठीक है न वह घुप्ट के समय में भी तेगवा कहां पर है यह जबलपूर में त्गवा डेम है त्गवा बांध बूलते हैं इसको वहाँ पर भी घुप्त कालीन मंदिरों का निर्माद करवाया गया है ठीके चलिए अगला प्रस्णा हा रहा है बताएं भूमिड, भूमिडा, भूमिडा सहली के मंदिर किस वल्स के सासक ने बनवाये थे? बताएं भूमिड, भूमिड सहली, भूमिड, भूमिड सहली है ये, ठीक है न, गलत तरीके से लिखा गया है, भूमिड सहली के मंदिर किस राजवस्त ने बनवाये थे? बताएं इसका आंसर देखिए इसका जो आंसर है वो है परमारवंस अगर आप परमार पे जा रहे हैं तो बिल्कुल सही आ रहे हैं कुर्शन नमर फोर्ट का आंसर कुर्शन नहीं लिख पा था मैंने ठीकिना भी लिख दिया है कुर्शन नमर फोर्ट का आंसर जो है परमारव से दार सिट किया गया था इस राजधानि को रहा है कर वागला ब्रस्ण नम्र-फ्रेप्स कच्प घात मंदिर के कहा देखने को मिलती है कि मिलती इस थापत केसे K餐 वालियर खजराहो पिदिसा या अव्जें पताइए कच्छब गात की जो शैली के मंदिर हैं उनकी वह इस्थापत कला देखने को कहां पर मिलती हैं पुर्श्य मौन फिफ्ट का अंसर दें सबी स्टुडेंस कमेंट्स में आंसर दें और साथ में क्लास को लिंक को श्येर कर दें चली है बताएं इसका जो आंसर है कर्शन नमर फिप्त का अगर आप गॉले में जाएंगे तो बिल्कुर सही है तो इन्हों नहीं इस मंदिर इन मंदिरों का निर्मार करवाया जैसे कि सास्थ बहु का मंदिर भी वहाँ पर मिल जाता है जिसकों कि सास्थ बहु का एक नमूना है ठीक है तेली का जो मंदिर है वो रास्थ कूट वंस उने निर्मार करवाया थे जान रखना है का तेली का मंदिर तेली का जो मंदिर है इसमें इसकों की रास्थ कूट वंस ने उनकी सास्थ को ने इसका निर्मार करवाया था ठीक है और वालियर का जो किला है उसके वारे में तो सभी जानते हैं, इस्ट ऑफ जेवरालिटर ऑफ इस्ट बोलते हैं उसको और उसको राजा सूरसेंग ने, बागेल वन्स के राजा सूरसेंग ने 8th century में उसको निर्माण करवाया था और वहां के सबसे प्रतापी वन्स रहा वो रहा तॉमर वन्स तॉमर वीर सिंग देव ने तॉमर वन्स की स्थापना की वहां पर और उसके बाद में वहां के सबसे प्रतापी राजा मान सिंग तॉमर रहे थे, मान सिंग तॉमर जो कि किसने गुजरी महल, मान मंदिर महल, इन सभी मंदिरों का निर्माण होने ने, इन सभी महलों का निर्माण ह करवाया था दुरुपद दुरुपद सहली के वो संद्रक्चक थे दुरुपद संगीत के चलिए बहुत से प्रशन है ऐसे मद्द प्रदेश के जो कि आपको बीच बीच में मैं वर्वली आपको एक्स्प्रेंड करता रहूंगा चलिए कौर्शन नमर 6 का अंसर बताएं मद् कर्शन नमर 6 का कौम सा विकल पर है अगर आप सब्सक्राइब क्लास से कनेक्ट हैं तो क्लास के लिंक को शेयर कर दें और क्लास को लाइक कर दे और कमेंट में आउसा जुरूर दे बहुत सब शिक्स का आंसर दें देखिए इसका जो आंसर है वो B कसराबद है B कसराबद ये जो 11 और 12 शताबदी में ये जो छेत रहे हैं ये सब परमार कालिं थे ठीके ना परमार वंस के दोरा यहाँ पर ये प्रितिमाओं के वारे में संदक्षन के वारे में जाड़ारी मिलती है ठीक है ना परमार बंस की द्वारा निर्मान करवाया गया था इनका ठीक है कसरावत में क्लियर हो गया अगला प्रस्न आ रहा है सभी स्थूडेंट्स क्लास का आंसर जो वो कमेंट में आंसर देवे यह आ गया अगला प्रस्न प्रस्न नमर साथ बेहसा देही का प्राचीन सिव मंदित किस जिले में इस्तित है बेहसा देही का बताएं भेंट छतरपूर बेतुल या फिर धार बताएं विच्वन ही था करेक्ट आंसर सबी स्टुडेंट्स क्लास में जरूर पाटिसिपिट करें कमेंट्स में और क्लास के लिंक को शेयर और लाइक कर दें चलिए इसका जो आंसर है वो है सी बेतुल पे अगर आप जा रहे हैं तो बिल्कुल से विकल पे बेतुल ठीक है बेतुल इस दा करेक्ट आंसर बेतुल में है ये प्राचीन सेमंदेर जोकी वहसा देही चेतर में है ठीक है सेवन्त का सी इस दा करेक्ट आंसर अगला प्रसना आगया ये आगया परसन नमबर एट मद्बदेश में सबसे उंची गणेश प्रितिमा कहां पर इस दित है बताएं सबसे उची गणेश प्रितिमा कहां पर है भोपाल, उजेन, अमरकंटर या इंदोर कौन सा विकल्प सही है इसका बताएं Which one is the correct answer देखिए इसका जो आंसर है वो है इंदोर अगर आप 8 की C पर जा रहे हैं दी पर जा रहे हैं तो बिल्कुर सही विकल्पे इंदोर में है यह ठीक है ना प्राचीन ये गणेश मंदिर विशाल गणेश प्रितिमा है यहां पर और इसकी हाइट अगर देखा जाए तो टोटल 25 पिट के आसपास की हाइट है जो की मंद्र प्रदेश में सबसे उची गणेश प्रितिवा की रोप में इसको जाना जाता है ठीक है अगला प्रस्ण हो गया प्रस्ण नमर 9 बता है उज्यल का प्रसिद महाकाल मंदिर ठीक है लगभग कितना पुराना है लगभग कितना पुराना है ये 200 वर्ष 200 वर्ष 300 वर्ष चार्ष बता है question number 9 का answer क्या है कि इसको आश्वर को समय के मिलते हैं मंदिर आपके को होलकर या के समय दिवी ऐंदिया थे यहां पर बलते हैं तो नों मंदिर द्यूंल day भी कर वाया था उसके और पहले जाए तो तो परमार कालीन भी यहां पर साक्स मिलते हैं, परमार제로ज भी यहां पर आएद्या度 उनोना भी मंदिरों का निर्माळ करवाया था अगर 11 संचुरी में दिखा जा तो 11 संचुरी के साक्स यहां पर मिलते हैं. तो पिछले तीन-चार सो सालों से महाकाल मंदिर की पूजा की जारी इसके साथ यहाँ पर प्राप्त होते हैं, ठीक है ना, इसलिए देवी अल्या को यहाँ पर प्रमुक्ष उत्रदाहात माना गया है, ठीक है, क्लियर हो गया, चलिए, आगे बढ़ते हैं, परश्य नमर 20, चलिए, अगला प्रस्ण आ गया, परश्य नमर 10, उज्जेन के प्रसिद्ध, गोपाल मंदिर का निर्माण किसमें करवाया था, पता हैं, दोलत राव, बयाजी राव, वित्रमादित या फिर भद्र सहल, बयाजी बाई, उज्जेन में प्रसिद्ध, जो गोपाल मंदिर हैं, उसका निर्माण किसमें करवाया था, देखे, इसका जो बिकल्प, आंसर है, वो है, बयाजी बाई, जो की, देखे, उज्जेन में दोलत राव, दोलत राव, सिंदिया, जो थे, उन्होंने सिंदिया वंस की नीव डाली थी, यहाँ पर, ठीके न, उसके बाद में यह अपनी राजधानी को गोळियर लेके गए थी, ठीके न, गोळियर सिट्ट किया था इन्होंने, लेकिन नीव यहाँ पर उज्जेन में ही डाली थी, जो उन्ही की जो पतनी है, दोलत राव, सिंदिया की जो पतनी थी वयाजी भाई, उन्होंने यहाँ पर प्रिसिद्ध गोपाल मंदिर का निर्मान करवाया था, ठीके, कौशन नम्मर 10, आब आगया कौशन नम्मर 11, बताएं, 11 नम्मर मद्ध प्रदिश, संसार का, मद्ध सीखर मंदिर, कौन सा वितल्प चाहिए इसका, बताएं, which one is the correct answer? देखिए, इसका जो आंसर है, वो है, नाग चंदर सेकर मंदिर, यह नाग पंचमी, जब नाग पंचमी आती हैं, तो नाग पंचमी में सिर्फ 24 गंटे के लिए, 24 आर्स के लिए इसके पट खुलते हैं, नाग पंचमी के समय, तो इसका सई विकल क्या हो गया, 11 का दी, ठीक यह आ गया, लाट की मस्जित कहां इस्तित हैं, बताएं, पॉर्शन नमर बारवा, इसमें लाट जी विश गलत जड़ा हुआ है, लाट की मस्जित कहां पर इस्तित हैं, बताएं, गया, गोपाल, अनुपपूर, यारतिर, मोरेना, कौन सा विकल्प से हैं इसका, देकर इसका जो से विकल्प में है धार, धार में है ये लाट की मस्जित, धियान रखे, और इसका निर्मार चवदा सो पांच में हुआ था, और ये जो मस्जित का निर्माड हुआ था ये जैन, ध्यान रखेगा, जैन धर्म के, जैन धर्म का जो बिल्कुल ध्वस्त, घंडर था, जैन धर्म के मंदिर था यहाँ पर, इस मंदिर का खंडर पर, खंडर के उपर में इसका निर्माड करवाया गया था, इस मस्जित मस्ज चलिए, अगला प्रस्न आ गया, प्रस्न नमर 12, प्रस्न नमर 13 हो गया, ये त Dennis 13, Amarʊकंटक को दो नाम से जाना जाता है, दूसरा नाम क्या है Amar calls का, बताइए अमर कंटक का दूसरा नाम क्या है सक्पुड़ा, अवत्ती, तीतराज या पुश्कर बताएं कौन सा आंसर है इसका सही पॉर्शन नमर पेरेक आंसर दें अमर कंटक को दूसरे नाम से भी जाना जाता है देखिए इसका जो सही की कल्प है वो है तीर्ध राज, अगर आप सी पर जाएंगे तो बिलकुल सही जाएंगे ठीकिना सी दा करेक आंसर तीर्ध राज, तीर्ध राज की नाम से भी अमर कंटक को जाना जाता है तीर्थों में तीर्थ सबसे पवित्र छेत्र माना जाता है अमरकंटक नर्मदा नदी का उद्गम माई का मंदिर माई का हाती और कुण सा कपिल धारा दुग्द धारा सूरिकुंद ये सारे प्रमुक स्तल वहीं पर है अमरकंटक में यहाँ पे की तीर्थ राज बोला जाता है इसको अगला प्रसना आ रहा है प्रसन नमर चौदा 14 बताएं ताजूल मज्जिद ताजूल मज्जिद खालिस्तान कला की उत्किष्ट करती है बताएं तुर्की, मुगल, मैसडोनिया या फिर उनानी ताजूल जो मज्जिद है बताएं इसमें से कौन सा आंसर सही है सभी स्टूडेंट मेरी क्लास को शेयर कर दे क्लास की लिंक को शेयर कर दे और क्लास को लाइक कर दे फटाफट और साथी साथ कमेंट्स में अपना आंसर जरूर दे वेलकूम वंदना जी, वेलकूम टू माई चैनल, चले, इसका जो आंसर है वो है मुगल, ठीक है, मुगल का यूदकुष्ट नमूना है, ताजुल मस्जित, ध्यान रखीगा, इस मस्जित को किसने आठवी, भोपाल की, ठीक है, भोपाल जो स्टेट था उस समय, भोपाल स्ट बेगम की द्वारा इस मंदिर का, इस मस्जित का निर्मार करवाया गया था, ठीक है न, ये एक भोती विशाल मस्जित है, जो कि एसिया की, ठीक है न, दूसरी सबसे बड़ी मस्जित कहलाती है, ताजुल मस्जित, जो कि क्या गुलाबी, गुलाबी पत्थरों से बनी थी लेकिन बाद में इसका निर्मार बारे सरकार ने पूरा कंप्रीट करवाया था क्योंकि धन की कमी होने की तारण यह पूरी कंप्रीट नहीं हो पाई थी बहुत ही विशाल तरीके से इसको बनवाया गया था ठीक है चलिए अगला प्रसन ले ले लेते हैं यह आगया आगला प्रसन ले प्रसन ले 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 लेते हैं चले बताएं, इसका क्या आंसर है, बड़ा महादेव और छोटा महादेव मंदिर खालिस्तान के पास इस्तित हैं, कौन सा विकल्प चाहिए, वेलकम सारभ जी, वेलकम तो माई क्लास, एंड वेरी गुड मॉनिंग, उज्जेन, मांडू, नर्सिंगर या फिर भोजपूर, ब बड़ा महादेव और छोटा महादेव, यह जो मंदिर हैं, यह कहां परिष्टित हैं? I request to everyone, please, मेरी क्लास की लिंक को शेयर करें, और क्लास को फॉलू कर लें, मेरी चैनल को फॉलू कर लें, स्टेडी कॉंसेट को सब्सक्राइब कर लें, और साथी साथ, क्लास को लाइक करते हुए चलें, इसका जो आंसर है, हो सी विकल्प बिल्कुल सही है, नर्सिंगर, व्य जावरा जो है, वहाँ पर इस्ते थे यह बड़ा महादेव और चोटा महादेव मंदिर, ठीक है, और यह बहुती जदा प्राचीन मंदिर है, ठीक है, चले, अगला प्रस्ण आ रहा है, यह आ गया अगला प्रस्ण, प्रस्ण नंबर 15 था यह, क्यों सोला था, प्रस्ण आन इन में से कौन सा सहर बौध धर्म का एक पवित्र सहर की रूप में विख्यात है। मता हैं सांची, खज्राहो, विदिशा या फिर सागर। कौन सा विकल्ब सही है इसका। बौध धर्म का एक पवित्र सहर है। इसका सही विकल्ब अगर आप ए पड़ जा रहे हैं बिलकुल सही है सांची। जोगी एक बौध सहर की रूप में पवित्र सहर है। यहां पर बौध धर्म के स्थूप। भारत का सबसे बड़ा अस्थूप। सांची का सबसे बड़ा स्थूप कहलाता है जो यह नहीं पर है। यहाँ पे की दो बौध इसीस, ठिके ना, किसकि महामाध गिल्यान और उनकी यहाँ पर रखी हुई है, ठिके? सारी पोत्र और महा मौत गिलायन की सहस्तियां ये पर रखे हुई है जिसकों की 1989 में युनिस्को ने विश्व दरवर घोसित किया गया था समराथ असोग के द्वारा ये सारे इस्तूब बनाय गए थे थर्ड सेंचुरी में फॉस्स मित्र सुंग न एंस यहां तो रनद्वार बनाय थे ठीक है विलकुल सही खज्राहो ये चंदYeलों का है, विदिशा ये गुप्तवंस की समय का है ठीके? और सुंग वन्स सुंग वन्स काए ऐब तीर्वेश सासग तीर्वेश आसकते हैं यहाँ पर भागबद ठीके? Its के समय में यहाँ पर हलिडुरियस आया था हलिडुरियस यहाँ पर कलव इस ठंकके स्तापना खमी तनांकी थी खंबाबावा सागर यहां पर भी गुप्त कवंच के साक्ष मिले हैं एरण में सतिप्रता के साक्ष यहां पर प्राप्थ हुए है ठीक है चलिए अगला प्रस्णा आ रहा है प्रस्ण नम्र 17 यह लिए 70 नम्र प्रस्ण मद्ध प्रदेश के खजराओं की मूर्तियां भगवान को समर्पित हैं बताईए प्रस्ण ने तीर तरा महावीर या सिव कौन सा विकल्प चाहिए है खजराओं में जो मंदिर हैं उसमें मैक्जिमा में कौन सी मूर्तियां किस भगवान को समर्पित हैं बताएं इसका जो सभी विकल्प पर अगर आपना कॉर्शन नमर्प सेवेंट ले तो सिव भगवान सिव के लिए सबसे जादा मूर्तियां यहाँ पर समर्पित है ठीक है न इस इत्वर करेक्ट अंसर भगवान सिव लिए जादा समर्पित है खज्राव मंदिर जिसका निर्मार नो सो पचास से लेके दस सो पचास इस भी में चंदेल वंस ने करवाया था किसने चंदेल वंस के द्वारा हुआ था चंदेल वंस के सबसे ज़्यादा मंदिर निर्मार करवाया था राजा दंग देव ने दंगदिव ठीके ना जिन्होंने की खजराओं को अपनी राजधानी सिफ्ट किया था ठीके ना इन्होंने ही बनाया थी खजराओं को अपनी राजधानी बनाया था ठीके ना और इसकी सबसे जाता प्रतापी राजधा कौन रहे खजराओं के समय में चंदिल के विद्याधर ठीके ना विद्या सागर या विद्या धर नाम है उनका वो रहे थे यहाँ पर जिन्होंने की किसको भगाया था हरा के किसको हराया था महमद गजनवी को गजनी बोलते थे से महमूद गजनवी को हराया था महमुद गजनवी को हरा के यहां पर हराया था उसके बाद में इन्होंने किसका सूर्य मंदिर का निर्माड करवाया था किसका सूर्य मंदिर का निर्माड इन्होंने करवाया था यहां पर ठीक है चलिए अगला प्रस्ण आ रहा है प्रस्ण नम्मर 18 कि प्रस्थानमर 18 सबस्ट कर दें हिलाज के लिंक और चारे को सब्सक्राइब कर ले कर लाइक है के बताएं मंसौर, उज्जेन, रतलाम या छतरपूर पर्शन नमर 18 का आंसर दे देखिए इसका जो आंसर है वो है मंसौर मंसौर में है यह परशोपति नात का मंदिर लहाँ पर पर सिनादी, भूलना नहीं है अपनको, बहुत इंपॉटेंट है यह खईवार पर्शन बनते है शिवना नदी शिव ना नदी के पास में हैं यह मंदिर तीक है ना जिसकों के पर हुआत के द्वारा इस मंदिर का निर्माड हुआ था ठीक है जिसको कि वशुपति नाथ मंदिर या पर शिव मंदिर की नाम से भी जाना जाता है ठीक है चले अगला प्रशना आ रहा है प्रशन नमरinci प्रशन नमर उननीस आ गया आपके साखने ये बताईे प्रशनल मर उनीस है ये प्रस्रिद्ध महियर मात्रा का मंदिर किस जिले में स्थित है बताएं सतना जवलपूर सागर या फिर दमो इसमें से कौन सा विकल्प सही है बताएं विजबनीदा करेक्ट आंसर इसका असरी विकल्प सतना सतना में है ये महियर माता या फिर सार्दा माता माता सार्दा का मंदिर बोलते हैं सार्दा मतलब सरस्वती सरस्वती माता का मंदिर है ये विणा वादनी सरस्वती माता का मंदिर ठीक है ना इसको सार्दा माता का मंदिर कहते हैं और यहां पर संगीत, संगीत की राजधानी भी बोलते हैं से, संगीत की राजधानी, ठीके, संगीत तक अलावदिन यहाँ पर थे, आला उदल का छेत्र भी रहा है ये ठीक है आला उदल का छेत्र चलिए अगला प्रसना आगया महियर बैंड यही का है होती यदा पॉपुलर बैंड अगला प्रसना आगया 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 प्रस कंदरिया महाद्य मंदिर कहां परिस्तित है। देखे इसका जो आंसर है वो है खजराओ में, खजराओ योकी कहां पर है चतरपुर में, भूलना नहीं है अपन को, चतरपुर में इस्तित है ये खजराओ, ठीके ना जोकी चंदिलवंस की राजधानी थी, ये भी आपको बिल्कुल में आपको मैं भी पहले बताया था और ये कंदरिया मंदिर, कंदरिया महादेव को मंदिर खजराओ में, जोकी इनिश्को की विश्व दरवर सोची में भूसे थे। चले अगला प्रसना आगया, प्रसन नम्मर 41, वो सरी, 21, बताएं, नीलकंट महादेव को मंदिर निम्नमेसिक किस इस्तान पर हिस्तेत है, बताएं, नीलकंट महादेव, A, B, C, D, कौनसे विकल्प में सही है? मादू, मद्रपर्देश, रिसी केश, उत्तराखन, चिदंबरम, तमिलनाडू, या उदेपूर, राजिस्तान, कौनसा विकल्प चाहिए? सभी स्टूटेंट मेरी क्लास को शेर कर दें, क्लास के लिंक को जो अभी connect हूँ है, जिन्हों ना अभी तक किया नहीं है, और क्ला लाएव आपके सारे जितने भी facts हैं, और जितने भी doubts हैं, सारे clear मैं करूँगा यहां पर, चलिए, इसका जो सही विकल्प है, वो है मांडू, ठीक है, अगर आप एपर जा रहे हैं, तो बिल्कुल सही है, मांडू में इस्तित है, ये, निल कंट महादेव का मंदिर, ठीक है चलिए, अगला प्रस्णा आ रहा है, प्रस्ण नम्मर बाईस, ये आ गया प्रस्ण नम्मर बाईस, सास बहु मंदिर निमलिखित में सिक किसिस्तान पर निर्मित हुआ है, चंदीरी, बॉलियर, खजराओ या फिर विदिसा, कौन सा विकल्प सही है इसका, पतगा है, वेलक इसका जो आंसर है, गौली अर्यसकी में बता चुका हूँ, सास्त्र बहु मंदिर, सास्त्र बहु इसका बिगड़ा हुआ नाम है, वेसे इसका नाम सास्त्र बहु मंदिर है, सास्त्र बहु, बहु मंदिर की नाम से जाना जाता है, ठीके, सास्त्र बहु मंदिर, ठीके, जि इसको की महिपाल, राजा महिपाल ने बन बाया था इसको, राजा महिपाल ने इस मंदिर का निर्माट करवाया था, और ये कुवालर की किले में निर्मे थे, ठीके न, किले में बना हुआ है, ठीके, और कुवालर की किले के बारे में इत्यास, गोपांचल परवत पर निर्मे करवाया था जो की रिसी गवाला की स्मिर्थी में ठीक है और भोती प्यारा इतिहास रहा है इसका और इसको क्या कहाया था भारत की कुंजी कहाया था इसको भारत की कुंजी किसने कहा था एं लाड हैस्टिंग ने लाड हैस्टिंग हैस्टिंग ने इसको भारत की कुंजी कहा था ठीक है चलिए चलिए अगला प्रस्ण आ गया ज्यान रहें मेरी क्लास को फॉलो कर लें और क्लास के लिए को शेयर कर रहें एक, दो, तीन, चार, कौन सा विखल्प चाहिए इसका, पर्शन नमर तेईस है ये, ठीक है, बताएं इसका आंसर, इसमें से कौन सा विखल्प चाहिए, धीक है। इसमें अगर आप दो में जाएंगे, तो बिलकुल सहिए है, एक कहां पर है एक, उज्जन में हैं, और दूसरा कहा है दूसरा ओम कारेशवर ओम कारेश्वर जोकी कहां पर है ओम कारेश्वर खंडवा में ठीक है दोनों ही जोतिरलिंग यहां परिस्ते थे उज्जयन में योकी महाकाल के नाम से जाना जाता है महाकाल का मंदिर ठीक है महाकालेश्वर ओमकारेश्वर और महाकालेश्वर यह दो जोतिरलिंग है ठीक है ना भोजपुर नहीं है सौरब जी ठीक है ओमकारेश्वर ओमकारेश्वर और महाकाल उच्जेन में ठीक है ओमकारेश्वर यहां पर की आदी संकराचार बहुत इंपोर्टेंट याद रखेगा आदी संकराचार जी की यहां पर गुफाएं हैं जो कि कई बार एकजाम में पूछी आती है जिनोंने की चार मठों की इस्तापना की थी चार मठ बनाए थे जिनका जन्म कहा हुआ था केरल में और इन्हें अपना अंत सब्सक्राइब नाम से इसकी संग्या दे जाती है जिब्रालिटर का किला एक जिब्रालिटर का किला है उसकी संग्या दे जाती है मद्रजेस के गौलर के किले को इसलिए जिब्रालिटर ओफ इस्ट कहा जाता है इसलिए कहा जाता है क्योंकि अपना भारत क्या पूर्व में है ठीक है ना इस्ट में है अपना भारत ठीक है भारत को पूर्वी देश कहा जाता है और पूर्वी है इंग्लेंड में इसलिए इसको जिब्राइटर रॉप कहा जाता है ठीक है अब पस्चिमी देशों का ये बहुत ही विसाल और मजबूत किला है इसलिए इसको मजबूती के एक संग्या दी जाती है ठीक है कि लेर हो गया बंदना जी आया चली अगला प्रसन आ रहा है बताएं यह आगया अगला प्रसन प्रसन नम्मर 24 महा कालेशवर मंदिर किस भगवान का मंदिर है इस बिल्कुल क्लियर है आप बता सकते हैं इसका अंसर इसका क्वाइट एजी क्वर्शन महा कालेशवर मंदिर इसका मंदिर अगर आप डी पर जाएंगे तो बिल्कुल क्वाइट इसी है ज्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है सिवलिंग है यहाँ पर जो की जो त्रिलिंगों में से दो जो त्रिलिंगों में से एक मैंने भी आपको बता दिया है चली ज्यादा एक्स्पैन करने की कि अबडी में 11 संचुरी में यहाँ पर परमारवंस ठीके ना परमारवंस रहे ने अपनी राजधानी बनाया तबसे इसमें यहाँ पर मंदिरों का दिरमार्वंस का भी हात है यहाँ फोलकरवंस साथ म Hello बाद में यहाँ पर सवाई मादो सिंग् के सवाई रजा सवाई शींग ने आपर जंतर evol睦 का निरमार भी करवाया था और इस जंतर मंतर को मादो अंदिया मादो राव सिंदिया ने इसको रिपर भी करवाया थह यह चतिकरस्त हो गई थी ठीके ना तो यहाँ पर बहुत सी चीजे हैं जो की एक साथ जुड़ी होई है ठीके ना इल्टुत मिस इल्टुत मिस ने यहाँ पर 1131 में ध्यान रहे 1131 में यहाँ पर हमला किया था यहाँ पर और यहाँ की कई मंदिरों में तोड़ भी की थी ठीके परमार के समय में चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रस्न आ गया प्रस्न नमर 25 यह आ गया प्रस्न नमर 25 महियर माता महियर की माता की मंदिर है उसमें दुरगा का कौन सा रूप है मैंने अभी आपको बताया था दुरगा का कौन सा रूप यहाँ पर पूजा जाता है मा सीतला, सार्दा, रेणुका या फिर काली कौन सा विकल्प सही है इसका आंसर दें विच बन इस दा करेक्ट आंसर सभी स्टूडेंट्स मेरी क्लास की लिंक को सेर करते हैं और क्लास को like करना बिल्कुल न भूलें क्लास को like करते हुए चलें आप ओमकार्यश्वर का मंदिर सतीर जी खंडवा में है खंडवा खर्बोन में नहीं है खंडवा में है ध्यान रखेगा खंडवा में है ये ठीक है ओमकार्यश्वर यहाँ पर आदी संक्राचार जी की गोपाएं है ठीक है चली यह आ गया इसका आंसर है मां सारदा मां सारदा यहने की सरस्वती सरस्वती जी की पूजा होती है यहाँ पर ठीक है मां सारदा का यहाँ पर रूप है वहियर में चली अगला प्रस्ण आ गया यह आ गया अगला प्रस्ण नमबर 26 26 का आंसर देवें विश्व प्रस्षिद्ध खजराहों मंदिर में कुल संक्या कितनी है बताइए 20, 22, 25 ये 28 जो खजराहों के मंदिर है जिनकों की युनेसकों ने अपने विश्व दरुगा सोची में सामिल किया है 1986 में इसमें टूटल कि संक्या अभी सेश रह गई है बचे हुए मंदिर कितने हैं भी वर्तमान में कौन सा विकल्प सही है इसका देखिए इसका सही विकल्प है 22 ठीक है न वर्तमान में 22 मंदिर है जो की बिल्कुल सही इस्तिती में है सही इस्तिती में आपको देखने को मिलती हैं कई बुक्स में 25 बताया लेकिन भर्तमान में 22 मंदिर सेश रह गये है ठीक है और टूटल यहाँ पर 85 मंदिरों का निर्मार्ण करवाया था जो की चंदील वनसों ने करवाया था वो भी हिंदू, हिंदू सनातन धर्म की रक्षा करने के लिए, यहाँ पर इन मंदिरों का निर्मार्ट करवाया था, ठीक है? और ये हुआ था नो सो पचास से लेके दस सो पचास में कई और बता चुका हूँ इसी क्लास में मैंने कई और बताया है आपको इस भी के दौरान राजा दंग देख की दौरा यहाँ पर सबसे अधिक मंदिरों का धिर्मार हुआ है चलिए अगला प्रस्न आ गया ठीक है अगला प्रस्न प्रस्न नम्मर 27 यह रहा बताएं 27 का महा कालिश इतो हो गया easy question है कई और आ रहा है प्रस्न नम्मर 28 बताएं खजराहों के मंदिर किस जिले में इस्तित हैं इसे वेरी इंपोर्टेंट किस जिले में खजराहो मंदला चतरपूर बाला घाट या रीवा कौन सा विकल्प है जी सनातन धर्म के हिंदू मंदिर बिलकुछ सही है स्वारब जी बताएं question नम्मर 28 का अंसर दें खजराहों के मंदिर कहां पर इस्तित हैं देखिए इसका सही विकल्प है चतरपूर चतरपूर जिले में है ये खजराहों के मंदिर ठीक है ना और यहां पर तीन धर्मों के मंदिर ने ध्या लखेगा भूलना नहीं है अपनको जैन सेवधर्म और वैशनवधर्म ठीक है ना तीन धर्मों के यहाँ पर मंदिरों का निर्मार हुआ है जैन धर्म, सेव धर्म और वैशनव धर्म अगर यह प्रसंद बनता है तो बिल्कुल आपको सही आंसर देना है जैन धर्म, सेव धर्म और वैशनव धर्म सेव धर्म कौन से हैं महावीर महावीर, पार्षनाथ इन सभी की वारे में ठीक है? और रिसब देव जो की प्रमुक के गुरू रहे हैं टोटल 24 इनके तीर गुरू रहे जी सबसे ज़्यादा प्रशलित जो मंदिर है वहाँ पर प्रसिद्ध मंदिर कंदरिया महादेव मंदिर जो है वो सबसे ज़्यादा प्रशलित है और प्रसिद्ध है वहाँ पर सबसे विशाल मंदिरों में गिनायाता है कंदरिया महादेव का मंदिर ठीक है? चलि अगला प्रस्न आ रहा है जी, उज्यन में भी है उज्यन में अपने महाकाल है ठीक है बंदना जी, चतरपूर, चलिए, अगला प्रसना आ गया, प्रसन नम्मर 29, इसका अंसर देवें, ये तो हो गया है, बता दिया है मैंने, अगला प्रसना है 29 वा, कंकन मट से मंदिर के लिए जाने वाला, जाने जाने वाला सिहोरिया, मद्द प्रदेश के किस जिले में हैं, बताईए, कंकन मट मंदिर कहां पर है, मुरेना, गौलियर, सिवपूरी या फिर सिवपूर, बताएं, सिहोनिया, देखिए इसका जो आंसर है, अगर आप ये पर जा रहे हैं, तो बिल्कुल सही है, मुरेना में, मुरेना में कच्वाहा, क्या कच्वाहा बंस के राजा, राजा कीरती राजने, किसने, राजा कीरती राजने, इस मंदिर का निर्मार करवाया था, निर्माता है इसके ये, ठीके, और ये मुरेना में इस्तित है, ठीके, कंकन मंदिर से नाम से जाना जाता है, ठीके, मुरेन कर दें और अगर रेगुलर आप आना चाहते हैं तो रेगुलर समय पर आएं दस बज़े क्लास होती है MPGK की मेरी क्लास को मेरी study concept channel को आप subscribe कर लें all notification के साथ में और इसके बाद में एक बज़े मेरी क्लास होगी ध्यान ध्यान रहे एक बज़े होगी history पर class ठीक है इस इंडियन इस्ट्री पर हम class लेंगे तो सभी विद्यारती इसमें भी जुरूर आएं वहुत important class होगी ठीक है इसमें हम तुर्क तुर्की आक्रमन और उसके आगे दिल्ली सत्रत के बारे में पूरी questions लेंगे ठीक है इस वेरी important चलिए अगला question आ रहा है इंडियन इस्ट्री पर होगी class ठीक है class का link आपको class के बारे में पूरा का पूरी जानकारी ठीक है ना टेली ग्राम चैनल वाट्सप गुरूप का चैनल आपको यह पर मिल जाएगा तो यू कैन directly you can connect ठीक है मेरे वाट्सप गुरूप से भी जुड़ जुड़ जाया है उसका link मेरा आपको इस class की link description box में पढ़ा है चले अगला प्रसना आप गया प्रसन नमबर तीस बताएं तीस नमबर question है सीता मणी मंदिर का समूँद कहा इस्तित है बताएं वोटपूर चंदेरी करनपूर या मंदला कौन सा विकल्ब शाएए इसका सीता मणी के मंदिर का समूँद सबी students मेरी class को share करते हैं class की link को like करते है class को दिखिए और साथ मेरी class को follow कर ले है मेरी channel को follow कर ले है अगली class बिल्कुल नहीं बोलना है history की class है एक बजे like class ठीक है उसमें भी आप लोग आएगा सबी लोग देखे इसका जो आंसर है तीस का वो है चंदेरी चंदेरी जो की असोक नगर में है कहाँ पर है ये असोक नगर जिले में है ये चंदेरी में और वहाँ पर ये मंदिनों का एक समू है ठीक है छुटे-छुटे मंदिर बने हुए है यहाँ पर ठीक है और ये मंदिर बहुत ही जादा है एतिहासी ग्रूप से बहुत ही जादा है इसकी मानिता है ठीक है इनको पूरी तरीके से संदक्चित किया गया था मद् बाद में इनमें से कई मंदलों का पुना निर्माड भी करवाया गया चंदेरी में जो की गुड्जर परतिहार इसका गुड्जर परतिहार बैसके का साक्च रहा है यहांपर थीक आच zdrow किना चंदेरी यहांपर कि किस ने बावर ने आक्रमण किया है बावर ने आक्रमण किया था कब किया था 1528 में जब यहां पर राजा कौन थे मैदनी राय मैदनी राय यहां के राजा थे और समय यहां पर 700 से अधिक राजपूत रानियों ने ठीक है रानियों ने यहां पर जोहर दिखाया था तो जोहरपुंड है यहां पर सबसे प्रमोग बूला नहीं है जोहरपुंड बहुत अच्छा बहुत ही प्रमोग है इसको मुना दबाएं प्रम सब्सक्राइब करेंगे अच्छा मिर्नें बलाइब अच्छे की बाद मेंकी सब्सक्राइब कर आए ज regular क्लास tastes 2 कि जोहर कुंड मेंदनी राय ठीक है मेंदनी राय के समय में 1528 में वावर ने यहां पर आक्रमण किया था चंदेरी की किले का निर्माट किस ने करवाया था चंदेरी की किले का निर्माट चंदेरी की साड़ी यहां बिल्कुल बिल्कुल महसूर है यहां पर चंदेरी की जिसको जी आई टेक भी मिला हुआ है विश्वर प्रस्षिद सारियां हैat ठीक है के दिये सब्सक्राइब हो यहां फांपार ठीक है चलिए अगला प्रश्न आ रहा है आपके सामने प्रश्न नम्मर 31 यह आ गया प्रश्न नम्मर 31 का अंसर दिजीगा 35 मंदिर कहां परिस्तित है बताएं अमरकंटर मान दाता निमा वर या पिर डिरही 45 परिस्तित है देखिए इसका जो विकल्प है अमर कंटक बिल्कूल सही है यहां से की नर्बदा नदी का उद्गम हो है नर्बदा के अलावा सोन नदी भी यहीं से अमर कंटक से निकली है उसके साथ में सोन की जोहिला नदी का उद्गम यहीं से हुआ है जोकि सोन की सायक नदी है तो यह पातालिश्वर मंदिर यहीं परिस्थित्य अमर कंटक में ठीक है अमर कंटक इस दर करेक्ट आंसर ठीक है और यह कहां पर है पुष्प राजगर्ड तहसील ठीक है पुष्प राजगर्ड तहसील है यह ठीक है न वहाँ पर है यह ठीक है चलिए अगला प्रस्ण आ रहा है प्रस्ण नमर 32 अगली क्लास को बिलकुल नहीं भूलना है सभी विध्यारती ध्यान रखें अगली जो क्लास है मेरी वो हिस्ट्री पर है जवलपूर में है नहीं जवलपूर में नहीं अमरकन्टक में है पाताल इसटोर है नगी पाताल ठीक है पाताल यहां से नर्वादा नदी का हुद कम हुआ है भूजपुर शिव मंदिर कहां पर है अगली क्लास का तुछू ध्यान रखेंगा एक बज़े मेरी क्लास जो है सभी विद्यारती एक बज़े वाली क्लास को बिल्कुल मिशना करें ठीक है एक बज़े इंडियन हिस्ट्री ठीक है लाइब क्लास होगी है इंडियन हिस्ट्री पर इंडियन हिस्ट्री चलिए बोजपूर का भोजिस्वर मंदर कहा पर है जवलपूर अनुपूर या पर भोजपूर देखिए इसका जो आंसर है वो भोजपूर बुलगुल सही है राजा भोज, भोजपूर जिस तरगी से भोज लिखा हुआ है, राजा भोज ने, भोज राज बोलते देने, राजा भोज राज ने ये मंदिर का निर्मार करवाया था, और ये हुआ था 11th century में, 11th century में हुआ था और ये 13 सासक थे, कौन से, 13 परमार सासक रहे थे ये, परमा साइक्लोपियन, साइक्लोपियन डैम का निर्मार करवाया था, परमार वंस ने, ठीक है न, जिसको की तुड़वा दिया था, किसने, अफगानी राजा, अफगान, अफगानी सुल्तान, किसने हुसंग साने, हुसंग साने इसको तुड़वा दिया था, पहला साइक्लोपि तुर्की आक्रमाण तुर्की जो आक्रमाण है तुर्की आक्रमाण से हम चालू करेंगे ठीक है उसके बाद में बैसे तो इसकी medieval history, Asian history के भी हम questions लेंगे लेकिन अभी हम तुर्की आक्रमाण से आगे बढ़ेंगे तुर्कों ने आक्रमाण किया था सबसे पहले जो आया था मेहमूद गजनवी 712 से हम चालू करेंगे अभी ठीक है इसलिए सभी विद्यारती लगाता है मेरी class को चुड़ें You will get lot of more मेरी चैनल को subscribe कर लें और साथ मेरी class के link को जादा से जादा share करें ठीक है clear हो गया ये clear है आपको चली भोजपूर कापी कुछ बता दिया है मैंने भोजपूर के बारे में भोपाल में भी राजा भोज ने ठीकिन भोपाल नगरी बसाई थी भोजपाल नगरी और साथ में भोपाल का जो सबसे बड़ा तलाव है भोपाल क्या है ठीक है चलिए तो यह होगी मेरी पूरी एक गंटे की क्लास कंप्लेट कल फिर होगी MPG की क्लास सेम टाइम पर हिस्ट्री की क्लास अभी मैंने आपको बता दी फिर सामको 6 वजे MPPSC की क्लास है सभी को मैं बता रहा हूं सारे स्टूडेंट जान से सुनें उसके बाद में हिस क्लास MPPSC की MPC की की लाइब क्लास होती है जितने भी क्लास होंगी मेरी लाइब क्लास होंगी सभी में आप चुड़िएगा ठीक है चलिए थैंक्यू सो मच एब्रीबन तो ज्वाइनिंग माई क्लास एक वजी वाली क्लास में हम लोग मिलते हैं फिर से जिसमें कि मैं पेंद तरूँगा विद डेटेल अनलेसिस गौद ब्लेस यू आल और अपना खास क्याल रखें ठीक है